मार मार के आज इस तबला फोड़ देगी लोग एक आलादीब जी तो अभी हम लोग यहाँ पर बस्याब हाथ खाने के लिए आई हो तो बस्याब हाथ नहीं खाओगी तो तुमको टटका बना के कौन देगा तुमको पूछने का दंग नहीं है तो कईसे पूछोंगी मैं ऐसे पूछा जाता है तो कईसे पूछोंगी तुम ही बताओ ना ऐसे मैं बताता हू ऐसे पूछो एक आलादीब जी किसलिए बुलाए हैं जी ऐसे पूछो नहीं हम लोगों को यहाँ पर किसलिए बुलाए हैं ज जिसको जहां देखो वही धम धम आने लगती है कलादेव जी तो हम लोग यहां पर पियाज जिलने के लिए आई हूं तब पियाज नहींजिलोगी तो बॉय गण कटोगी कलादेव हम लोगों उसे बहुत मजा कर रहा है बता देता हूं, फिर भी पूछने का ढग नहीं है, अरे जैसे बताता हूं, ऐसे पूछो ना, कहीं से, प्यार की मूरा तो हो प्यार से बोलो, बोलो तो ऐसा लगे कि मुझे फूल गिर रहे हैं, अब बोलती हो तो लगता है मुझे आग निकल रहे हैं, प्यार से पूछो, प हम लोगों को यहां पर किस लिए भुलाए हैं जी जाना है जंगल में किस लिए मंगल करने के लिए इस तो रप जदा का डोल है जब देखो तब डाम डाम आती रहती हो अरे सकी काला देब हम लोगों को गाली दे रहाई से पिटाई करो रोक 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 यह मोटकी कैसे कर रही है एह देखना इतना जोर से मारती है मैं गाली दे रहा हूं तो जंगल में मंगल होता है ओ जंगल में मंगल की बात मैंने कह दिया तो तुम लोगों को लगा कि मैंने तो जरूर होगा किस तरह से होगा बताता हूं जब यह दुनिया अंदकार में थी तो सुरी के उत्पत्ती हुई हैं जब यह दुनिया सोभाहीन थी तो तारे गन प्रकट हुए क्यों नहीं सारे संसार की उदासी दूर करने के लिए इस्तरी की पैदाईश होई वो इस्तरी जो विश्व को शांती का संदेश देती हैं और हर्थ के मादे को हिम्मत बदाती हैं उनी नारियों मेंसे तुम लोग भी हो जिनके पास कूट कूट कर अने को कलाएं भरी हुई हैं जब तुम लोग अपने और पक्षी भी कामातुर होटते हैं होटते की नहीं हाँ तो आज चलना है तुम लोगों को अपनी समस्त कला को बटोर कर साजो स्रिंगार को सजा कर हिमाले की तराई में अच्छा वहां जाने के बाद कामत देव के कामबान के द्वारा बसंत का निर्बार होगा और तुम स जות कि माद रे मिला वाया जा मुण नालो सकी माद रेम लाया जालो सकी माद रहां नालो सकी माझनी के गादारा की अवर सा बशान की आप अ की आपारे की आप बिल्गा करने के गाद लागी हमें सब्सक्राखी रवाए अजिका नंदे शिपादा जायो सखिये मसे ने बुलाएं वादा जायो सखिये गाये बाजाये निद्धाएं सभी सखिये मेरो विठाबा जलो सखिये मजैने मुणा वादा जलो सखिये एक आलादें जी हाँ जी अब हम लोग नहीं चल पाओंगी क्यों नहीं चल पाओंगी हम लोग बिल्कुल थक गई हो थक गई हो अरे तभी तो तुम लोगों के साथ मुझे को भीजा गया है अच्छा देवराजिंद्र जानती थे कि परियां दूर तक पैदल चलेंगी तो थक जाएंगी फिर थकी हुई पड़ियों के थकान कौन मिठाएगा इसलिए तो लोगों के साथ मुझे को बहीजा गया है थक गई हो तो लेट जाओ सही से लेटी रहो मैं तुम सभी परियों की ठकान मिटाता हूं और बारी-बारी से सबका पाउँ दबाता हूं अरे हम लोग आप से पाउँ दबाने के लिए नहीं आई हूं अरे तपाउँ नहीं दबाऊंगा तो ठकान कैसे मिटेगी हमें तो बाबा को देखना है अच्छा बाबा को देखना है हाँ ऐसान काना चाहिए बाबा को देखना है तो बाबा को देखना है तो पास से दूर चली जाओ ठीक है मैंने क्या कहा आप ले करा कि पास से दूर चली जाओ तो मैं दूर से पास आई हूँ पॉने लाटी ख़चार देंगे हम के दूर जाने के लिए तो नजदीक में सठने के लिए गई है चलो कोई बात नहें आगई है तो देखो मेरी जेब में है बाबा को निकाल के देखो देखो जब देखो तर-ठर आती रहती है कहला देब जी अजी, हरे पकेट में बाबा रहते हैं, पकेट में बाबा नहीं रहते हैं, नहीं, इवात जानती हो के पकेट में बाबा नहीं रहते हैं, आद रास्ता में कहती हो के बाबा को दिखाओ, बाबा को दिखाओ, बाबा मेरी जेब में है के मैं निकाल के दिखाओंगा देखो बा कालादीब जी कितना दुर है बाबा अब हम लोग आ गये हैं तो देर किस बात के है जल्डी दिखाओ ना कहां पर है बाबा अभी दिखाता हूँ तुम लोग शंटिंग में लगो लाइन में लगो शंटिंग में लगो हा ऐसे ही से दबा को बड़ा बर दूरी पर रखो हा ऐसे खड़ी रहो हा मैं जिधर दिखाता हूँ उधर देखो बाबा नजरा जाएंगे अचा ठीक है जिधर मेरी ये उंगली जाए उधर देखना बाबा नजरा जाएंगे देख रही कि हो डेखो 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 . कहा ह क्या है बाबा ? जा है रव्ती बाबा ? वेटान के मनुष्टैं राजाता बताए मेंनुष्टैए पक्थर पथर का छटका छटका ठुकरा सब है तुमको बनूसंत जरारा है मैं दिखाता हूं किदर तुम देखती हो किदर अचा ध्यान दो मेरी बात पर मैं क्या कहता हूं जिदर मेरी ये उंगली जाए उधर देखना बाबा नजर आ जाएंगे अचा ठीक है देखो अरे सकी काला दीब हम लोगों ठाग रहा है इसे पीटाई करो कि लुफा użyभा मैं टो कहीं नहीं देख रही हूं बता ओ लोको रात में रतो नी होती है इलोको दिने में दिनों नी हो गया है एह गिदीखाई नहीं दे रहा है बताना चाहिए न घर से माँ आलू का शचमा लिए में है काला दीब जी हर भाना थिटा करोंगे मैं अकल भेंस चारा ने गई है हमें को अकल नहीं है मैं क्या कहता हूँ मेरी बात पर ध्यान दो जिदर मेरी ये उंगली जाए उधर देखना बाबा नजर आ जाएंगे देख रही हो हाँ देख रही हो देखो देखो ए कालादीब जी अरे मैं कितने बार कहूंगी कि मैं बाबा को कहीं नहीं देख रही है किदर देख रही हो मैं तो सुंगली के तरफ पना देख रही हो सुंगली के तरफ कट वहर देख रही हो बाबा उधर बईठे बाबा ए बाबा देखे आपके सामें को नहीं है बाबा देखो चोचा को दादी आईल बारी हे रंभा दिक अफशरा परियो की सरदार बहु बिदितान लगा के गाउ बसंद बहार मैं भी बसंद बहार का निर्मान करता हूँ हुआ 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 हु जब मेरे बाबा को फुखना के, जब मेरे बाबा को फुखना के, कुरी जरोली मास पूरा बढा बढा में जैओ繼ुग जैओ praticamente कुरीे जैओ जैओे टू तुरंदक जैओ जैनी किकंडा बोली जैओ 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 будем लग्याओ व्याओं तो आपना तिरिमेनी बागी जाओंगी, वाबागी जोगी, पुझे जाओंगी, दाबागी जोगी झाल झाल जाओंगी बाबा तेरे गोध में गंदा कर जाओंगी बहुत पिटा करूंगी बताओ ए काला देव भी अरे हम लोगों किबस की बात नहीं बाबा का धन खनन करना अरे यह गाना काओगी तो बाबा हिलेंगे तुमारे गाने से जब इकाला देव नहीं हिला तो बाबा क्या खाक हिलेंगे तो कैसे गाओंगी बताओ अरे यही गाना काती हो प्यार से जगाओ बाबा को कैसे? मीठी आवाज अचा जैसे सुरीली तांग में जब बाबा को जगाओगी न तुमारी सुरीली तांग जब बाबा के कानों में पड़ेगी तो वो एकदम से जाग उठेंगे गाओ मीठी दिली ओ बाबा की जरा भी को देखिये बाबा जरा भी को देखिये बाबा किसिन किसिन या फ़राए थारी हाए बाबा कोई 12, कोई 12, कोई 12, कोई 16 बरस की हाए बाबा कोई 25 बरस की उमर की हाए बाबा जाओ नक सिक साजे है सिंगार की दुरे दिने हो बाबा जो मुने बाबा मैंने दखोले जो मुनी बाबा मैंने दखोले मैं भी मारूंगी इस बोलर नितुरे दिले हो बाबा जिस आहे भूली तुरतिया हमार नितुरे दिले हो बाबा कालादेब जी अरे कोई उपाय करो न तुम मैं उपाय करूं अरे मुझ से यदि पहले कहा गया होता अच्छा तो यदि मैं अपना राग यहां शुरू करता तो बाबा यहां से भागते कालादेब जी अरे जब हम लोगों से बाबा का धन खंडन नहीं हुआ तुम्हारे जाने से बाबा भागती नजर आएंगे तो और कैसे तुम लोग तरह तरह का रग गाती हो अच्छा और मैं सब राग का बाप गाता हूं ऐसा कौन सा राग है तुम्हारा मेरे राग का ना जब हमारे खांदान के लोग लठरागा लापते है न अच्छा तो बराबरा पहलवान भी मैदान छोर कर भाग जाता है कैसे इस राग को मेरे दादा जी बनाए थे गानी का प्रेक्टिस करने लगे प्रेक्टिस करते करते बुढ़ा होके मर गए गा नहीं सके फिर क्या हु कालादेन एक बात बताओं जब आप का दादा जी इस लठरा को प्रेटिस करते बुढ़ा होकर मर गए ऑप सुनने की क्या जरूरत है, जो संगीत के साथ सुरों को जानता है, वो किसी भी गीत को कहीं भी तयार करके गा सकता है, क्योंकि संगीत के साथ सुरों में हर गीत का बोल, धुन और ताल लिखा रहता है, और संगीत के साथ सुर क्या है, ये भी पता नहीं, बताता हूं, सुनो सं यह संगीत के साथ सुर है हां हर चीद स्वर में होता है कैसे जैसे स्कूल में मास्टर सहाब बच्चों को पराते हैं तो वो भी सूर में पराते हैं मास्टर सहाबी स्कूल में पराते हैं को खो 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 हां अच्चो छो जो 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 इहां अरे बैया पूरा तवला तोर दिया अरे बाप एक काला देब जी अरे यह है संगीत का साथ सुरू वहां और यहां क्या कर रहे हो मैं बता रहा था कि हर चीज स्वर में होता है अच्छा अब मैं अपना राग शुरू करता हूं तुम लोग थोड़ा मेरा साथ देना अच्छा ठेक है हुआ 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 ह